हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है Eminent Study के डेली करंट न्यूज़ में। आज की खबर है, अब 18 साल से अधिक उम्र वाले भी लेंगे कोरोना वैक्सीन। अब 18 साल से अधिक उम्र वाले युवा भी वैक्सीन ले सकेंगे। भारत सरकार ने कोरोना टीकाकरण के तीसरे चरण का ऐलान किया। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली मीटिंग में फैसला लिया गया। इससे पहले दो चरणों में टीकाकरण का काम शुरू हो चुका है। पहले चरण यानी कि 16 जनवरी 2021 में जहां फ्रंट लाइन वर्कर्स का टीकाकरण किया गया, वहीं दूसरे फेज यानी कि 1 मार्च 2021 में 45 साल से अधिक उम्र वाले व्यक्तियों का टीकाकरण शुरू हुआ था। वैक्सीन निर्माता का अपनी मासिक सेंट्रल ड्रग्स लेबोरेटरी यानी कि सीडीएल की 50% आपूर्ति भारत सरकार को जारी करेंगे। वहीं शेष 50% राज्य सरकार और खुले बाजार को आपूर्ति करने के लिए स्वतंत्र होगा। निर्माता पारदर्शी रूप से 1 मई से पहले राज्य सरकार को मिलने वाली 50% आपूर्ति के लिए मूल्य की अग्रिम घोषणा करेंगे। इस कीमत के आधार पर राज्य सरकारें, निजी अस्पताल, औद्योगिक प्रतिष्ठान आदि निर्माताओं से वैक्सीन की खुराक प्राप्त करने में सक्षम होंगे। निजी टीकाकरण प्रदाता पारदर्शी रूप से अपने स्वनिर्धारित टीकाकरण मूल्य की घोषणा करेंगे। इस चैनल के जरिए पात्रता सभी वयस्कों के लिए खोली जाएगी, यानी 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए। हेल्थ केयर और फ्रंट लाइन वर्कर्स तथा 45 साल से ज़्यादा उम्र वालों के लिए मुफ्त टीकाकरण अभियान जारी रहेगा।